हेलो फ्रेंड्स क्या आप Export Import Business करना चाहते हो बड़ आपको आस फाइनांस नहीं तो एक्स्पोर्ट-इम्पोर्ट-बिस्नेस के अंदर आपको फाइनांस कहां से मिलेगा यह डिटेल में पूरा यहां पर वीडियो में आपको बताऊंगा आयं परेश सोलंग की International Export Imporrt Trainer and Exporter चलिए तो एक्सपोर्ट किसी को भी स्टार्ट करना है तो सबसे पहले यहाँ पर आता है कि सर्फाइनर्स कहां से लाएंगे और कितना फाइनर्स यहाँ पे लगेगा तो यहाँ पर मैं आपको बता दू एक्सपोर्ड इंपोर्ट स्टार्ट करने के लिए basic जो है 50,000 to one leg का finance जो है यहाँ पे लगता है business setup के लिए जिसमें IEC, RCMC, GST, Fasai, website जो भी basic setup है dependent product के हिसाब से and थोड़ा बहुत marketing तो करने ही पड़ेगा buyer तब ही आएगा तो 50,000 to one leg का investment यहाँ पे export import business start करने में यहाँ पे लगेगा दूसरा investment होता है product को purchase करने का यहाँ पे आप अच्छा महनत करोगे तो यहाँ पे payment का tension नहीं लेना है क्योंकि आपको buyer advance payment देगा वह payment से ही आपको goods purchase करना है and purchase करके export कर देना है तो as a exporter आपको basic 50,000 to one leg का investment लगेगा उसके बाद export में को investment नहीं लगता है और दूसरा अगर आपका 50% advance payment है and 50% LC या after copy of document या BL के सामने है तो यहाँ पे जो है 10 lakh का order है फाइला कुपिट एडवांस आ रहा है 20% profit है तो आपको यहाँ पे चाहिए अभी थ्री लेक रुपीज तो वो थ्री लेक रुपीज आप कहां से लाओगे देखे पहले यहाँ पर आपको बता दू एक्सपोर्ट में basic investment लगेगा 50,000 to one leg का दूसरा को investment नहीं लगता है मतलब एक लाख से export import business शुरू कर सकते हो इसमें कोई problem यहाँ पर नहीं रहता है दूसरा जो है सिचुएशन में बताई कि थोड़ा बहुत आपको payment लगेगा तो वन्टू फाइला क्या वन्टू 10 लेक का आगर आपको इसा बड़ा order है तो यू नीड़ 10 लेक रुपीज तो यह 10 लेक रुपी इसकी requirement है तो यह फाइलाक रुपीज आप कहां से लाओगे तो यहाँ वे सबसे पहले होता है प्रसनल फाइनांस अगर आपके पांस सेविंग्स वगर है तो फिर आपको किसी को बोलने की ज़रूत नहीं है आपका कुछ FD वगर है आपका कुछ मुचल फड़िया शेर में का investment है जहां पर भी आपका investment है वहां से आप निकाल के अपने order को फुल्फिल कर सकते हो सेकंड आप बोलो कि ऐसा तो यहां यह में वापस दे दूंगा और यह रास्ता बहुत ही अच्छा है यहां पर ना तो को चाहिए आपको जो है यहाँ पर फ्रेंड्स और फैमिली से आसानी से फाइनास मिल जाएगा तो यहाँ पर आप जो है फ्रेंड्स और फैमिली के फाइनास से भी एक्सपोडिंग को स्टार्ट कर सकते हो बोलो के सर ऐसा कुछ है नहीं हमारे पास तो फिर आप जो है मार्केट से finance उठा सकते हो जिसके अंदर like gold loan हो गया private finance हो गया nbfc का finance हो गया तो वहां से भी आप finance ले सकते हो three to five lakh rupees आपको चाहिए तो market से भी आप finance ले सकते हो बोले सर ये भी option नहीं है तो next सबसे बड़ी option होता है वो है bank आप bank से finance ले सकते हो अब bank से finance लेने के लिए यहां पर आपके पास proper document होने चाहिए अब proper document में क्या क्या आता है प्रॉपर documents के अंदर जो है आपके income रेख जिटन हो गया आपका business है दो दो साल का auditory balance sheet हो गया तो इसके बेज आपको जो है bank finance दे सकती है या फिर आपको mortgage होना चाहिए देखो मेरा काम है आपको genuine information देना आपको mortgage है तो bank आपको finance दे सकती है आप personal finance bank से ले सकते हो या government की subsidy वाला को finance है कई लोग पूछते कि sir government export start करना में help करती है पर उसके लिए हमारा कागज होना पढ़ेगा जैसे कि आप skim का नाम लिख लो cgtmse government का scheme है स्कीम के अंदर अब टू 5 करोड का finance without any cultural security मिलता है cgtmse का website है आप वेबसाइट के उपर जा सकते हो एंद पूरा detail जो है इसके बारे में ले सकते हो फिर government का और और एक scheme है इंट्रेस्ट equalization scheme जिसके तहत यह कोई भी बैंक आपको देगी आपको कोई भी बैंक में जाना है बोलना है interest equalization scheme के तहत मुझे जो है finance चाहिए तो इसके अंदर जो है government interest subsidy देता है राइक 2% या 3% तो यहां पर क्या होगा आपको 9% पर लॉन मिल रहा है government इसमें 3% interest बेर करेगी तो export करने के लिए आपको जो है 6% पर finance मिलेगा और भी government की बहुत सारी scheme है जो MSME से मिलता है स्टार्टप इंडिया के तहद आपको लॉन मिलेगा दूसरी MSME की बहुत सारी scheme है manufacturing करना तो अलग से scheme है manufacture को up to 10 ले 25 ले क्या 50 लाग तक का लॉन मिलता है उसमें भी government का subsidy रहता है 35% तक जो है government subsidy देता है तो यह बहुत ही अच्छी है तो यहाँ पर हमें finance की जबुत इती पड़ती नहीं है तो export còn करना बहुत ही simple है वड़ मैं आपको बता दो यहाँमेहनत लगती है आपको मेंहनत करना है और पैसा कमना है तो export import में आप आईए खायो मळना है और बेठे-ठे पैसा कमाना है तो export import में मत आईएगा कोई दूसरा काम कर सकते हो export import जो है मेहनत का काम है यहाँ पर पैसा भी अच्छा मिलता है और यहाँ पर मेहनत भी लगती है तो यहाँ पर वीडियो को जो है अपने ग्रूप में शेर कीजे जिसे लोगों को export import का पुरा knowledge मिले और यह मेरा 60 वीडियो का तो सबसे पहले export import learn कीजे and successful exporter बनिये and देश का export बढ़ाई है let's go global together thank you क्या आप successful export बनना चाहते है right business mentor को find कर रहे हो जो आपको step by step आपका business start करने में help करे then join our export import practical training and learn from exporter and international export import trainer Mr. Parish Salonki training को join करने के लिए हमारी application को download कीजिये और visit www.onlineexim.com for more detail you can contact us on this number let's go global together join now